Hi friends, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों से बात करने वाला हूँ Universal motor क्या होती है। इसी के साथ हम जानेंगे इसका कंस्ट्रक्शन कैसे होता है, Universal motor की वर्किंग कैसे होती है, इसका use कहां पर किया जाता है। तो इन सभी पॉइंट्स को हम आज क्लियर करने वाले हैं। लेकिन फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप सभी लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को लाइक भी कर दें, ताकि हमारी नई से नई वीडियो आप सभी लोगों तक तुरंत पहुँच सके। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आता है कि Universal motor क्या होती है। Universal motor एक अलग टाइप की मोटर होती है। ये जो मोटर होती है ये एसी यानी कि अल्टरनेटिंग करंट और डीसी मतलब कि डायरेक्ट करंट दोनों टाइप की electric सप्लाई में वर्किंग करती है। अगर हम बात करें इसके स्ट्रक्चर की तो इसका स्ट्रक्चर बिल्कुल डीसी सीरीज मोटर की तरह होता है। डीसी और एसी electric सप्लाई में वर्किंग करने की वजह से इसे Universal motor कहते हैं, क्योंकि इसकी फील्ड वाइंडिंग और आर्मेचर वाइंडिंग दोनों सीरीज में कनेक्ट किए जाते हैं, इसलिए इसका स्टार्टिंग टार्क बहुत ही हाई होता है। स्टार्टिंग टार्क हाई होने की वजह से इस मोटर का यूज इलेक्ट्रिकल ड्राइव में करते हैं। अगर एसी और डीसी वोल्टेज की वैल्यू सेम हो तो Universal motor एसी सप्लाई के कंपैरिजन में डीसी सप्लाई में ज़्यादा फास्ट चलती है। इसका मेन रीजन एसी वोल्टेज में फ्रीक्वेंसी होने की वजह से वाइंडिंग का टोटल इंटरनल resistance बढ़ जाता है। अब सेकेंड क्वेश्चन आता है कि Universal motor का कंस्ट्रक्शन कैसे होता है। सभी मोटरों की तरह इस मोटर के भी दो पार्ट्स होते हैं। फर्स्ट होता है स्टेटर, सेकंड होता है रोटर। अगर हम स्टेटर की बात करें तो स्टेटर का मीन्स होता है स्टेट यानी कि स्थिर रहना, और रोटर का मतलब होता है रोटेट करना यानी कि घूमना। स्टेटर फील्ड पोल से कनेक्ट रहते हैं, इन्हीं पर फील्ड वाइंडिंग चढ़ाई जाती है और जब इसमें एसी पावर सप्लाई देते हैं तो एसी सप्लाई की वजह से प्रोड्यूस होने वाली एडी करंट और हिस्टेरिसिस लॉस को कम करने के लिए आर्मेचर और फील्ड सर्किट को लैमिनेट कर दिया जाता है। Universal motor का जो रोटर होता है, इस रोटर के बाहरी सतह पर खांचे बने हुए होते हैं और इन्हीं खांचों में आर्मेचर वाइंडिंग की जाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं, आर्मेचर वाइंडिंग के टर्मिनल को कम्यूटेशन की हेल्प से बाहर निकाला जाता है। अब थर्ड क्वेश्चन आता है कि Universal motor कैसे वर्किंग करता है। Universal motor एक अलग टाइप की मोटर होती है जो एसी और डीसी सप्लाई के दोनों इलेक्ट्रिकल सप्लाई में वर्किंग करती है। दोनों टाइप की electric सप्लाई पर वर्किंग करने की प्रक्रिया अलग-अलग होती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डीसी सप्लाई पर Universal motor कैसे वर्किंग करती है। जब Universal motor को डीसी सप्लाई से कनेक्ट किया जाता है तो यह डीसी सीरीज मोटर के फॉर्म में वर्किंग करती है। ऐसे में जब फील्ड वाइंडिंग में डीसी करंट फ्लो होता है तो इस करंट की वजह से एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस हो जाता है। यही electric करंट जब रोटर के आर्मेचर में फ्लो होती है तो आर्मेचर के कंडक्टर पर एक फोर्स वर्क करने लगता है। इसी फोर्स को लॉरेंस फोर्स कहते हैं। इसी लॉरेंस फोर्स के लगने से रोटर घूमने लगता है। अब इसके बाद फोर्थ नंबर क्वेश्चन आता है कि एसी सप्लाई पर Universal motor कैसे वर्किंग करती है। जब Universal motor को एसी सप्लाई से कनेक्ट किया जाता है तो इसके आर्मेचर पर यूनिडायरेक्शनल टार्क प्रोड्यूस होने लगता है, जिससे इस मोटर का रोटर एक ही डायरेक्शन में घूमने लगता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि Universal motor में स्टेटर फील्ड वाइंडिंग और आर्मेचर वाइंडिंग दोनों एक दूसरे के साथ सीरीज में कनेक्ट रहते हैं।
इसलिए जब फील्ड वाइंडिंग में फ्लो होने वाली एसी की पोलरिटी चेंज होती है तो उसी टाइम आर्मेचर में फ्लो होने वाली electric करंट की पोलरिटी भी चेंज हो जाती है, जिससे रोटर में प्रोड्यूस होने वाले टार्क की डायरेक्शन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता और ये एक ही स्पीड से एक ही डायरेक्शन में घूमने लगता है। अब इसके बाद हम बात करते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन की, यानी कि Universal motor का use कहां कहां पर किया जाता है। Universal motor का use table fan, hair dryer, mixer machine, drill machine और बहुत सारी जगहों पर किया जाता है। तो ऐसी ही technicalvedios पाने के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।